जनरली उनका जो सेलिंग पॉइंट होता है वो ये होता है कि जो हमने जो भी कॉइन बनाया है उस इंडस्ट्री का सबसे नंबर वन कॉइन बनेगा। फॉर एग्जांपल कोई भी कंपनी जैसे एक्स वाई जेड करके मेटावर्स का कॉइन लॉन्च करती है, वो भी Mlm कंपनी है। तो एक्स वाई जेड कॉइन को ऐसे सेल करेगी कि ये जो एक्स वाई जेड कॉइन है वो माना से बड़ा कॉइन बनेगा। माना का जो वैल्यूशन है वो वन बिलियन डॉलर से ऊपर है और माना वन डॉलर पे आता है। हम ये कॉइन एक पैसे पे लॉन्च करेंगे और इसको भी हम वन डॉलर पे लेके जाएंगे। Hey guys, this is host Hitesh Malviya, welcome once again to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि MLM crypto scams कैसे होते हैं, MLM crypto scams को कैसे पहचाना जाए, क्योंकि प्रोजेक्ट्स को काफ़ी सारे, हमें कैसे मालूम पड़ेगा कौन सा प्रोजेक्ट MLM crypto scam हो सकता है, तो उसके लिए क्या प्रिकॉशंस आप ले सकते हो, क्या रेड अलर्ट्स वगैरह होते हैं, तो उसके बारे में इस वीडियो में बात करूँगा। तो make sure you watch this video till the end, also make sure to subscribe my YouTube channel, because आपको इस यूट्यूब चैनल पे काफ़ी अच्छे और इंटरेस्टिंग वीडियो मिलेंगे। आपको crypto के अराउंड एजुकेशन चाहिए, एनएफटी के अराउंड एजुकेशन चाहिए, मेटावर्स को समझना है, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को समझना है कि फ्यूचर में कैसी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है, तो उसके लिए आपको अच्छा अच्छा कंटेंट मिलेगा। सो MLM crypto scam के बारे में बात करने से पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि Mlm क्या होता है। Mlm मतलब होता है Multi-Level Marketing. Multi-Level Marketing company जो अपना प्रोडक्ट होता है या फिर सर्विस होता है उसको डायरेक्ट सेल करती है कस्टमर को, और कस्टमर को डायरेक्ट सेल करने के लिए कस्टमर को ही वो सेल्समैन बनाती है, उनको ही अपने सेल्स नेटवर्क का पार्ट बना लेती है। और उन कस्टमर को बोला जाता है कि आप हमारा प्रोडक्ट आगे सेल करोगे, आपको इतना परसेंटेज कमीशन मिलेगा, आपको एक टूर मिलेगा, आपको एक गाड़ी मिलेगी, आपको एक बंगला मिलेगा। Ultimately they target their dreams. जो बेसिक ड्रीम्स सबके होते हैं, रोटी कपड़ा मकान, अच्छा खाना मिल जाए, अच्छा घूमना हो जाए, अच्छा घर मिल जाए, अच्छी गाड़ी हो जाए, ये बेसिक ड्रीम्स हर एक मिडिल क्लास आदमी के होते हैं। मिडिल क्लास आदमी को वो टारगेट करते हैं, हाउस वाइफ्स को टारगेट करते हैं, कुछ और भी छोटे मोटे बिजनेसमैन को टारगेट करते हैं, और उनको ये ड्रीम सेल करके उनको उनका जो भी प्रोडक्ट होता है, सर्विस होता है, वो एक बार उनको सेल करते हैं, उनको बोलते हैं आगे सेल करो। सो MLM कंपनी जो प्रोडक्ट सेल करती है वो जनरली रेगुलेशन के अंडर आती है, उनको लीगल माना जाता है india के लॉज के हिसाब से। बट कुछ MLM कंपनी जो इसी प्रोसेस को फॉलो करके इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट सेल करती है या सर्विस सेल करती है, वो जनरली ग्रे एरियाज में आती है, वो लॉ के हिसाब से इलीगल होती है। MLM crypto scam की अगर हम बात करते हैं तो india में 2015 से लेके अभी तक ऑलमोस्ट सात साल हो गए हैं, तो सात साल में 72,000 करोड़ का MLM स्कैम हुआ है। उसमें एक मेजर शेयर जो जाता है वो GainBitcoin को जाता है, वन कॉइन हो गया, बिट कनेक्ट हो गया, india के मॉरिस कॉइन हो गया, इस टाइप के काफ़ी सारे प्रोजेक्ट है जिन्होंने स्कैम किया है। उसकी वजह से almost millions of Indian investor were affected.
मतलब 10 लाख के आसपास जो लोगों ने कहीं ना कहीं किसी न किसी प्रोजेक्ट में पैसा डाला ही था। और कुछ लोग ऐसे थे उन्होंने बिटकॉइन जो है वो दस हज़ार रुपये की प्राइस पे भी बाई किया था 2015-2016 के आसपास। जब GainBitcoin जब चालू हुआ था उस टाइम बिटकॉइन की प्राइस दस हज़ार के नीचे हुआ करती थी। उस टाइम india के कई मिडिल क्लास लोगों ने दस हज़ार के नीचे बिटकॉइन लिया था। सोचो उन्होंने वो पैसा उस स्कैम में नहीं डाला होता और बिटकॉइन को वैसे ही बचा के रखा होता किसी वॉलेट में डाल के, तो हो सकता था कि आज उनके पास बीस लाख होता, लास्ट ईयर उनके पास पचास लाख होता, राइट। तो यहाँ पे ऐसी कई स्टोरी आपको मिलेगी जिन लोगों ने पाँच हज़ार में भी बिटकॉइन लिया था, किसी ने दो हज़ार में भी बिटकॉइन लिया था और GainBitcoin में उनका पैसा उन्होंने डिपॉजिट किया। रिटर्न के चक्कर में उन्होंने बिटकॉइन उनको दे दिया और बिटकॉइन फिर बाद में उनसे कभी रिकवरी हुई नहीं। अभी जो उनका फाउंडर था अमित भारद्वाज, उनकी डेथ हो चुकी है रिसेंटली। अभी वो केस अभी भी कोर्ट में है, तो उसका आगे जाके कैसे रिकवरी होगा उसके ऊपर अभी क्लियरिटी ज़्यादा नहीं है। अभी रिसेंटली ट्रेंड मेटावर्स का है, तो अभी भी आपको मार्केट में से कई सारे MLM कॉइन मिलेंगे जो मेटावर्स का कुछ कर रहे हैं, मेटावर्स के हिसाब से उसको सेल कर रहे हैं, राइट। सो यहाँ पे MLM कंपनीज जो होती है वो काफ़ी स्मार्ट होती है, टेक्नोलॉजी को जल्दी अडॉप्ट करती है। तो मैं भी वो ये लोग काफ़ी जल्दी एंटर हो गए थे, जैसे 2013 2014 से ही वन कॉइन बिट कनेक्ट चालू हो गए थे। तो मतलब MLM कंपनीज के जो लोग हैं वो टेक में काफ़ी आगे रहते हैं। जो भी इनके बड़े प्रमोटर्स होते हैं, जो कंपनी क्रिएट करने वाले लोग होते हैं, वो टेक को जल्दी अडॉप्ट करते हैं और उस टेक को आगे सेल करते हैं जो लोग इतने ईजिली समझ नहीं पाते, और वो जब समझ नहीं पाते तो जो वो बोलते हैं वो मान लेते हैं। That is how it works. थोड़ा सा इनके Modus Operandi पे डीप डाइव करते हैं कि कोई भी एक कंपनी जिसको MLM crypto scam करना है तो कैसे करता है, उसका क्या प्रोसेस होता है, सबसे वो लोग पहले क्या करता है और वो कैसे उस स्कैम को एग्जीक्यूट करता है, राइट। सो किसी भी MLM crypto scam को अगर आपको करना है तो सबसे पहले आपको एक प्रोजेक्ट बनाना पड़ेगा। उस प्रोजेक्ट में आपको थोड़ा सा ये सोचना पड़ेगा कि हम कॉइन लॉन्च कर रहे हैं तो वो कॉइन कौन से सेक्टर से बिलोंग करता है, वो डिसेंट्रलाइज फाइनेंस का कॉइन है कि वो मेटावर्स का कॉइन है, वो कॉइन क्या करेगा। उसके लिए आपको एक ऐसा बंदा चाहिए जिसको टेक्निकल स्किल्स हो, वो एक डेवलपर हो जिसने इस टाइप का काम किया हो। तो it is easy to find this kind of people who can actually create token for you, who can create crypto currency for you. So they find those people first and उसके हिसाब से प्रोजेक्ट बनाते हैं ऑन पेपर कि ये होएगा, हम ऐसा कॉइन बनाएंगे, इसके लिए बनाने के हमारे पास बंदा भी है, और उसके बाद फिर वो जाते हैं इन्वेस्टर्स के पास। तो कई सारे ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जो MLM कंपनीज को फंड करते हैं, जो MLM प्रोजेक्ट्स को फंड करते हैं, क्योंकि MLM प्रोजेक्ट्स को जो पहले एंटर होता है वो पैसा कमा के निकलता है। तो जो सबसे पहले इन्वेस्ट करेगा उसके कमाने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, वो कमा के निकल जाता है। सबसे इन्वेस्टर्स के पास वो जाते हैं, इन्वेस्टर्स को अगर पसंद आता है IDEA तो वो फंड कर देते हैं। यहाँ पे वो तभी फंड करते हैं जब उसको स्कोप बड़ा दिखे कि यार ये हज़ार करोड़ यहाँ पे बन सकते हैं, दस हज़ार करोड़ बन सकते हैं, यहाँ पे इतने ज़्यादा बड़ा हम स्कैम कर सकते हैं।
ये आगे जाके स्कैम करना है उस प्रोजेक्ट क्रिएटर को भी पता होता है, जो पैसा बंदा डाल रहा है उसको भी पता होता है, राइट। तो इस टाइप से उनके पास FUNDING सिक्योर हो जाती है, उनके पास एक बंदा मिल जाता है जो टोकन बना लेता है, जो वेबसाइट बना लेता है, जो टेक्निकल डिपार्टमेंट को संभाल लेता है, उसको भी वो थोड़ा शेयर वगैरह दे देते हैं। नेक्स्ट स्टेप होता है LAUNCH करना। सो LAUNCH करने के लिए पहले तो वो अपना वेबसाइट प्रिपेयर करते हैं, सोशल मीडिया प्रेजेंस बनाते हैं। उसके बाद अगर कॉइन LAUNCH कर लिया है उन्होंने तो उसके हिसाब से उसकी लिस्टिंग करवाते हैं कॉइन मार्केट कैप पे, कॉइन गेको पे। फ्री हो रही है तो ठीक है, नहीं तो पैसा दे के भी करवाते हैं। थोड़ा बहुत एक दो यूट्यूब पे वीडियो डलवा देते हैं इन्फ्लुएंसर को हायर करके, तो अल्टीमेटली उसकी थोड़ी बहुत बज बना देते हैं, उसकी हाइप बना देते हैं। उसके बाद वो प्लानिंग करते हैं एक इवेंट की कि LAUNCH इवेंट हम लोग करेंगे। तो कई लोग ऑफलाइन इवेंट भी करते हैं और आजकल ऑनलाइन इवेंट भी काफ़ी होते हैं। तो उस इवेंट में वो 50 से 100 लोगों को बुलाते हैं जिनका एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा है इस इंडस्ट्री में सेल करने का, जिनका नेटवर्क काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे नेटवर्क का वैल्यू है, राइट। सो इस टाइप के जो अच्छे ट्रेनर्स हैं, जो अच्छे सेल्समैन हैं Mlm के, उनको वो बुलाते हैं, उनको IDEA समझाते हैं कि इस टाइप का हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो उन लोगों को जनरली पता नहीं होता कि स्कैम है, बट वो भी ये सोचते हैं कि हम जल्दी ज्वाइन हो गए तो हम पहले निकल जाएंगे। यहाँ पे ऐसा है कि आ, हर एक बंदा ये सोच के ज्वाइन हो रहा है कि हम जल्दी ज्वाइन हो रहे हैं, चेन के हम अर्ली पार्ट है, हमारे बाद भी काफ़ी लोग आएंगे, तो वो लोग आएंगे उससे पहले हम निकल जाएंगे। कोई बंदा सबसे लेट ज्वाइन होता है उसके पैसे डूबने के चांसेस ज़्यादा होते हैं एज कंपेयर टू उससे पहले जो आया है, राइट। तो वो उनका मीटिंग हो जाता है, उसके बाद फिर उसको LAUNCH कर देते हैं। फिर LAUNCH करने के बाद जो 50 बंदे उससे होते हैं उनमें से कुछ बंदे कन्वर्ट हो जाते हैं, सपोज 50 में से 20 भी कन्वर्ट हो गए। तो ये 20 बंदे भी होते हैं, इनका जो नेटवर्क जो होता है, उनका जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है वो 20,000 से कम नहीं होता है। तो वो जो 20 बंदे अपने 20,000 लोगों को बोलेंगे, 20,000 लोगों में के में वो वापस आगे इवेंट करवाते हैं, उनके साथ उनके जगह जाके इवेंट करवाते हैं, फिर ऑनलाइन इवेंट करवाते हैं। इस टाइप से उसका प्रमोशन एक्टिविटी चालू हो जाता है और ऑनलाइन प्रमोशन भी करते हैं, ऑफलाइन प्रमोशन भी करते हैं, इवेंट भी करते हैं, सेमिनार भी करते हैं, पार्टीज़ भी करते हैं, हर एक टाइप की चीज़ें होती है। ऐसा होता है कि अपनी कंपनी को काफ़ी बड़ा प्रेजेंट करना, हम अपने प्रोडक्ट को बड़ा प्रेजेंट करना। तो इस टाइप के इवेंट में जो उनके काफ़ी ज़्यादा अच्छे ट्रेनर्स होते हैं, उनका सेल्स स्किल काफ़ी सुपीरियर होता है। जनरली उनका जो सेलिंग पॉइंट होता है वो ये होता है कि जो हमने जो भी कॉइन बनाया है उस इंडस्ट्री का सबसे नंबर 1 कॉइन बनेगा। फॉर एग्जांपल कोई भी कंपनी जैसे एक्स वाई जेड करके मेटावर्स का कॉइन LAUNCH करती है, वो भी Mlm कंपनी है। तो एक्स वाई जेड कॉइन को ऐसे सेल करेंगे कि ये जो एक्स वाई जेड कॉइन है वो माना से बड़ा कॉइन बनेगा। माना का जो वैल्यूएशन है वो वन बिलियन डॉलर से ऊपर है और माना वन डॉलर पे आता है। हम ये कॉइन एक पैसे पे LAUNCH करेंगे और इसको भी हम वन डॉलर पे लेके जाएंगे, मतलब अस्सी रुपये पे लेके जाएंगे। तो आप सोचो आप दस रुपये डालोगे तो आपका तो अस्सी लाख रुपये बन जाएगा। सो इसमें ऐसा है ना, जब भी बकरे को हलाल करते हैं तो बकरे को बहुत खिला पिला के मोटा करते हैं, राइट। तो यहाँ पे जनता को ऐसा तैयार किया जाता है, इस टाइप से उनका माहौल बनाया जाता है, अच्छा खाना होता है उस इवेंट में, अच्छी अच्छी सेलिब्रिटीज़ वगैरह होती है, अच्छे डांस वगैरह होते हैं, तो वो लोग काफ़ी ज़्यादा उनका एक्साइटमेंट हो जाता है कि यार ये ज़ोरदार कंपनी है, मतलब उनका ट्रस्ट काफ़ी जल्दी बन जाता है। उस जब मोड में आदमी सुनेगा कि वो बिल्कुल ट्रस्ट करता है हंड्रेड परसेंट उस बंदे पे जो उसको ये चीज़ सेल कर रहा है और उसको लगता है ये जो चीज़ वो लेगा उससे उसकी ज़िंदगी बदल जाएगी। वो लगातार आपके ड्रीम पे हिट कर रहा है और आपको मज़ा आ रहा है, तो उसी जोन में आप चले जाते हैं और उस केस में क्या है कि हम वही सोल्ड आउट हो जाते हैं। कई लोग वही डिसाइड कर लेते हैं कि हम यहाँ पे पैसा डालेंगे। जब वो ऐसा बोलते हैं कि ये कॉइन जो हमारा इतना बड़ा कॉइन बनेगा, एक पैसे अभी प्राइस है उसका अस्सी रुपये जाएगा, तो क्यों जाएगा उसके भी रीजन्स वो बता देते हैं कि हमारा इसके साथ पार्टनरशिप है, हम ये एक्सप्लोर करने वाले हैं, हम डिज्नी के साथ पार्टनरशिप करेंगे फॉर एग्जांपल, हम आगे जाके अपने कॉइन को यूज़ करके इतना बड़ा मेटावर्स बनाएंगे कि वर्ल्ड के सारे लोग उसमें यूज़ करेंगे, हमने उस कंपनी के साथ पार्टनरशिप की है। किसी भी कंपनी का फेक नाम बता सकते हैं आपको, वेरीफाई तो कौन करेगा, ट्रस्ट इतना ज़्यादा वेरीफाई लोग करते ही नहीं है। और ये जो उनका जो पूरा प्लान होता है वो लगातार उसी पे वो चलते जाते हैं। और जब कोई बंदा पूछता है कि सर आपका बताया था ऐसा होगा वैसा हो रहा है क्या, तो वो टालते रहते हैं कि अरे हो रहा है हो रहा है हो रहा है हो रहा है। तो वो तब तक टालते जब तक उनका टारगेट कंप्लीट नहीं होता। जब उनका लगता है कि उनका टारगेट कंप्लीट हो गया है, अभी हमारा EXIT लेने का टाइम आ गया है, और EXIT प्लान उनका पहले से रेडी होता है कि हम कितने टाइम के बाद हमको EXIT लेना है, कितने टाइम के बाद इस प्रोजेक्ट को धीरे धीरे करके लोगों को रिटर्न देने बंद करने और इसको धीमे धीमे करके शट डाउन करना है, और जब पुलिस को मालूम पड़ेगा कब हमको भागना है, कहाँ भागना है, सब कुछ प्लान होता है। जिसको स्कैम करना है वो सब प्लानिंग पहले से करके चलता है। तो उसके हिसाब से उनका पूरा प्रोसेस वो फॉलो करते हैं और एंड में वो प्रोजेक्ट स्कैम निकल जाता है। इसी प्रोसेस को फॉलो करके इतने सारे स्कैम हुए और that is how the MLM crypto scam works. अब आप इनसे कैसे बच सकते हो, तो, तो MLM crypto scam से कौन कौन से रेड फ्लैग्स होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहला जो रेड फ्लैग है आपको उनकी वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो जब भी वो वेबसाइट लॉन्च करते हैं तो बहुत सारा कंटेंट जो होता है उनका कॉपी पेस्ट होता है। तो वेबसाइट पे ही थोड़ा चेक कर लो कि कॉपी पेस्ट है कि नहीं है, राइट। उसके लिए टूल्स वगैरह आते हैं, वो मैं आपको लिंक पे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन, उससे आप चेक कर सकते हो कि कंटेंट कॉपी है कि नहीं है। तो अगर कंटेंट आपको कॉपी दिख रहा है कि 70 to 80% content directly copy paste किया हुआ है, तो वो आपका रेड फ्लैग नंबर वन है कि, कि ये लोग सीरियस नहीं है। जो बेसिक उनका फाउंडेशन होता है वेबसाइट, जहाँ से उनके प्रोजेक्ट के बारे में लोगों को मालूम पड़ेगा, उस पर ही उन्होंने काम ढंग से नहीं किया। तो वेबसाइट के कंटेंट पे आपको मालूम पड़ेगा। सेकंड, आप और कंटेंट पढ़ोगे तो स्पेलिंग मिस्टेक आपको बहुत सारी मिलेगी, उससे और आपको IDEA लगेगा कि ये लोग सीरियस नहीं है। आपको कई सारी लिंक मिलेगी जो ब्रोकन है, आप लिंक पे क्लिक कर रहे हो वो आगे पेज जो है एरर शो कर रहा है। तो इस टाइप की चीज़ें आपको वेबसाइट पे पता चल जाएगी क्या प्रॉब्लम है। वेबसाइट पे हो सकता है कि आपको उनका रजिस्टर्ड एड्रेस ना मिले, उनका कोई कॉन्टैक्ट डिटेल भी नहीं मिले, कई सारी चीज़ें हो सकती है। तो वेबसाइट अगर ध्यान से आप देखोगे तो उससे भी IDEA लग जाता है। सेकंड, जब वो आपसे सेल करते हैं और आपसे अगर इस टाइप के प्रॉमिस से सेल करते हैं कि सपोज मेटावर्स कॉइन सेल कर रहे हैं या मेटावर्स सेल कर रहे हैं, तो आपको ऐसा बोले कि हमारा जो मेटावर्स है वो डिसेंट्रलैंड से बड़ा बनेगा, सैंडबॉक्स से बड़ा बनेगा, तो वहाँ पे एक और रेड फ्लैग हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे कौन से कॉइन का आगे क्या फ्यूचर होगा किसी के हाथ में नहीं है, right. So you can not sell promise. यहाँ पे प्रॉमिस रिटर्न की बात ही नहीं कर सकते। जो भी बंदा आपको प्रॉमिस रिटर्न की बात करता है वो Mlm होता है जनरली। तो कोई कंपनी आपको या कोई कंपनी का सेल्समैन या कोई दोस्त आपको अप्रोच करके ऐसा, ऐसा बोल रहा है कि ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है, इसमें इन्वेस्टमेंट करने का इतना फ़ायदा है, इतना हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा, भाई बिल्कुल गजब चांसेस है, गजब टीम है, सब कुछ आपको सेल करके बोला है, पैसा इतना मिलना ही है आपको। तो अगर वो आपको गारंटीड रिटर्न अगर ऑफर कर रहा है तो वो स्कैम होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट हो सकता है। ये काफ़ी बड़ा रेड फ्लैग है। तीसरा रेड फ्लैग ऐसा हो सकता है कि वो आपको ऐसा भी बोले कि आप कैश में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो अगर आपके पास बिटकॉइन नहीं है, इथेरियम नहीं है, तो वो भी काफ़ी बड़ा रेड फ्लैग है। क्योंकि अगर आपको इन्वेस्ट करना तो आप सीधा crypto करेंसी एक्सचेंज में जाके इन्वेस्ट कर सकते हो, राइट। उस पर कैश में कैसे इन्वेस्ट करना और ये सब करना, तो ये इलीगल में आ जाता है जनरली, और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फिशी नेचर में आ जाता है। तो ये भी एक रेड फ्लैग होता है काफ़ी बड़ा। और जो है उस कंपनी के काम करने के तरीके को ऑब्जर्व करना है कि वो किस तरीके से काम कर रही है। अगर आपको लग रहा है कि वो चेन वाला सिस्टम बना के रखा है, Multi-Level Marketing वाला उनका काम है, आपको अगर ये लगता है कि वो ऐसा प्रोडक्ट इस टाइप से सेल कर रहे हैं कि बड़े बड़े इवेंट करवा रहे हैं, उस चीज़ को फ्लैशी करके सेल कर रहे हैं, ट्रेनर जो है वो आपको ऐसा लग रहा है कि वो ब्रेन वॉश कर रहे हैं, ये सब चीज़ों को आपको ऑब्जर्व करना पड़ेगा। अगर वो कोई भी बात आपको बोल रहे हैं तो उस चीज़ को एनालाइज करके उसको डबल सेकेंडरी रिसर्च करना पड़ेगा, तभी आप पता लगा पाओगे कि वो लोग जेन्युइन है कि नहीं है। अगर आप उनके ऊपर ब्लाइंड ट्रस्ट करोगे, जो बोल रहे हो वो मान, मान रहे हो, उसके बाद आप सेकेंडरी रिसर्च नहीं कर रहे हो, तो आप हमेशा फंस सकते हो। तो यहाँ पे सेकेंडरी रिसर्च करना काफ़ी ज़रूरी है। जब भी आपको कोई भी बंदा किसी भी crypto के बारे में बताए, not only about the MLM crypto, कोई भी crypto के बारे में बताए, मीम कॉइन के बारे में बताए, किसी भी कॉइन के बारे में बताए, तो उसको एटलीस्ट गूगल पे ऐसे सर्च करो कि उस कॉइन का नाम उसके आगे स्कैम लगा के देखो। अगर वो स्कैम रहा होगा तो उसके ऊपर गूगल पे आपको आर्टिकल्स मिल ही जाएंगे। क्योंकि कई लोग जो होते हैं काफ़ी अवेयर होते हैं, ऐसे स्कैम को ऑब्जर्व करते रहते हैं, तो वो उसके बारे में लिखते रहते हैं। यूट्यूब पे भी आपको वीडियो मिल सकते हैं कई सारे स्कैम के बारे में। एक हाइपरवर्स करके एक Mlm प्रोजेक्ट चल रहा है, तो वो शायद स्कैम हो सकता है, तो उसके ऊपर भी कुछ रिविलेशन अभी आए और india में कई लोग हाइपरवर्स में अभी काफ़ी इन्वॉल्व है, तो उसके ऊपर भी जो स्कैम वाले आर्टिकल्स है और जो स्कैम वाले वीडियो है उसको आप एक बार ध्यान से देखो, उसमें क्या ऑब्जर्वेशन है, उसके बाद आप अपना माइंड बनाओ अगर आपको उसमें इन्वेस्ट करना है या आप उसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो, क्योंकि उसमें काफ़ी रेड फ्लैग्स है। So I wanted to share with you because ये सब चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हो तो काफ़ी ज़्यादा चांस है कि आप आगे जाके स्कैम से बच जाओगे और आपका पैसा गलत जगह इन्वेस्ट नहीं होगा। और आपको जब भी crypto करेंसी में आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो ट्राई करो कि बिटकॉइन इथेरियम में इन्वेस्टमेंट करो। उसको इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप india में एक्सचेंज अवेलेबल है, वहाँ से आप इन्वेस्ट कर सकते हो, वजीरेक्स से कर सकते हो, जेबपे से कर सकते हो, कॉइनस्विच से कर सकते हो। और उनको कैसे आप लोग आपको बाई करना है, कैसे सेल करना है, उसके सबके वीडियोस अभी अवेलेबल है यूट्यूब पे। काफ़ी अच्छे अच्छे सिंपल से सिंपल बेसिक गाइड आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, कैसे वजीरेक्स में अकाउंट ओपन करना है, कैसे बिटकॉइन बाई करना है। और बिटकॉइन इथेरियम के अलावा और भी अगर आपको कॉइन बाई करना है तो आप ट्राई करो वही कॉइन बाई करो जो एटलीस्ट बाइनेंस पे लिस्टेड हो। कि बाइनेंस पे लिस्टिंग नहीं है और आपको इतना समझ में नहीं आ रहा उस कॉइन में हाथ लगाओ ही मत, क्योंकि उस पर रिस्क हो सकता है। Is all about from my side in this video. I hope you found this insight useful. I also wish you will never get into this kind of scams in the near future. If you like this video, share it with your friends and let me know your thoughts in the comments, and subscribe to my youtube channel and click on bell icon so you don't miss any future update. Thank you.